हेलो ठायो! क्लिक हीर ती सब्सक्राइब! क्लिक इभाय। हाई डिसल, क्या तुम्हारा काम हो गया übrig? और तुम बताओ, काम पर जा रहे हो तुमने आज बहुत महनत की अभिग Вам मेरा का मेरा काम खत्म हो गया है तो मैं आराम करूँगा घर पहुच कर। अच्छी बात है पिर से नहीं। क्या हो गया लगता है कुछ खराबी है तो टीयों के पास जा कर तुम्हें चेक-rist dollars मैं अ सच मैं भूंठ है हुँ मैं इससे थोड़ा सा मजा करता हुँ जेक अब बहुत डरावना होता है ठीटि पूर सच में डरावना होता है हिस्ट मुझे चक्कर आ रहे हैं चेक अप के लिए तुम्हें सर के बल लेटना पड़ता है तब टीो एक बड़ी उट सुई वाला इंजेक्शन लगाता है डीजल अब तुम्हें इंजेक्शन लगाना है इंजेक्शन इंजेक्शन मत लगाओ तुम आम सॉरी लेकिन तुम ही इंजेक्शन लगवाना पड़ेगा पर क्योंकि मैं बहाद हुरू इसलिए मैंने भीना डरी लगवा लिया इतना दर्द होता है बिलकुल दूसरी रेल तो यह दर्द बरदाश्ट नहीं कर सकती जी जंती से मेरे पास आओ अभी आता हूँ पता नहीं मुझसे क्या काम है फिर मिलता हूँ तुम्हारे चेक अप के लिए गुड़ लग हाँ शुक्रिया चेक अप से डर लग रहा है हाई मिस्टर हर्ब ओ आ गये तुम मुझे तुम्हारी मदद चाहिए किस तरह की मदद बंदर गहा जाने वाली एक प्रेन खराब हो गई है और वो जा नहीं सकती इसलिए मुझे तुमहारी मदद की जरूरत है मैं मुझे नहीं जाना है क्या मैं बिमार होने का नाटक करूँ लगता है कुछ खराबी है हाँ यही ठीक रहेगा मुझे ठीक नहीं लग रहा कुछ क्या तुम बीमार हो डीजल मैं कह नहीं सकता कुछ मेरे ख्याल से मुझे चेक अप करवा लेना चाहिए तो तुम अभी टीओ के पास जाओ हाँ ठीक है रुख जाओ डीजल क्या क्या तुम डीजल को टीओ के पास ले जा सकते हो मैं काम रहा हूँ अब मैं क्या करूँ मैं जेक अप नहीं करवाना चाहता टीटीपो हाँ तुम्हारे काम पर जाने का समय हो गया है ठीक है हाई मिस्टर होब तुम इस तरह काम क्यो रहे हो मुझे लगता है निकलने से पहले तुम्हें चेक अप कराना चाहिए क्या चेक अप तीओ के पास जाओ और अपने चेक अप करवाओ ठीक है हाई बाई मिस्टर होब मिस्टर होब का आदेश मान कर टीटीपो टीओ के पास जाने के लिए निकल पड़ा तुम ठीक तो हो ना डीजल दर्द हो रहा है कहाँ पर दर्द हो रहा है तुम्हें कहाँ पर यहाँ पर भी और इन्हें पता नहीं चला कि मैं नाटक कर रहा हूँ जी कहिए मिस्टर हब खदान में एक एकसिडेंट हो गया है डीजल को छोड़ने के बाद जद्वी से वहां पहुंच जाओ जी अभी जाते है सर एकसिडेंट फिक्स तुम्हें वहां जल्दी जाना चाहिए अब मैं अपना ध्यान रख सकता हूँ तुम आराम से बहुत जाओगे ना हां बहुत ही आराम से तो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो बढ़े चलो अउट्टेयो मुझे बहुत दर्द हो रहा है मैंने टेस्ट तो कर लिया है और सब ठीक भी है यह कैसे हो सकता है मुझे जबर्दस मुझे डर लग रहा है यह तो टीजिल की आवाज है चेकप में बहुत दर्द होता होगा छोड़ो इसे मैं काम पर जा रहा हूँ मैं थक गया हूँ टीटीपो हेलो सर मैं फिर से कापने लगा क्या तुम बीमार हो नहीं मैं ठीक हो अब मुझे चाना है चल्दी निकलना होगा टीटीपो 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 क्या सबर्दस्तनीन थी हाँ डीजर हाँ टीओ अब अच्छा महसूस हो रहा है तुम्हें हाँ मैं पहले से काफी अच्छा हूँ बढ़िया तो तुम वापस काम पर जा सकते हो काम नहीं दर्ट फिर से शुरू हो गया है मुझे मेरी ख्या और आराम करना चाहिए हाँ कुछ समझ नहीं आ रहा हूं यह अख्री स्टेशन है काम पूरा हुआ मैं बहुत थक गया हूँ मैं अचानक से रुक क्यों गया मुझे मतद के लिए मिस्टर हर्प को बुलाना चाहिए मिस्टर हर्प मिस्टर हर्प अरे नहीं मेरा रेडियो भी खराब हो गया अब मैं क्या करूँ यह बाप्रे टीटीपो खराब हो गया है टीटीपो टीटीपो यह जवाद क्यों नहीं दे रहा है हमागे मिस्टर बहुत अच्छे पर यह बताओ तुमने कहीं टीटीपो को देखा है नहीं मैंने नहीं कुछ खास बात है मैं उससे संपर्क नहीं कर पा रहा हूं टीटीप ठीक है हम ध्यान रखेंगे ओई टीटीपो क्या हुआ कुछ पता नहीं उससे बात नहीं हो पा रही उसे यहां चेक अप के लिए आना था अरे नहीं कहीं यह मेरी वजह से तो नहीं हुआ ठीओ मैं थोड़ी देर में वापस आता हूँ डीजल यह समय कहा जा रहा है टीटीप टीटीपो टीजल तुम ठीक तो हो मैं बिल्कुल चल नहीं पा रहा हूँ मैं तुम्हें ले चलता हूँ एक मिनट रुको पकड़ लिया अब चलते हैं टीटीपो शुक्रिया टीजल मिस्टर हम टीजल टीटीपो बटरी पर खराब हो गया था मैं उसे टीओ के पास लेंग जा रहा हूँ हूँ डीजल लेकिन तुम भी तो बीमार हो ना मैं ठीक हूँ मैं पहले से बेहतर हूँ बहुत अच्छा है तो टीटीपो का पूरा ख्यार रखना है जरूर रखूंगा मिस्टर हब तेश चलते हैं टीटीपो ठीक है टीओ कहां गया मैं उसे ढूंडता हूँ तुम यहीं पर रुको ठीक है एक मिनट रुको डीजल क्या हुआ मुझे नहीं लगता मैं चेक अप करवा पाऊंगा वह बहुत अराबना होता है दरने की जरूरत नहीं है चेक अप में बिलकुल दर्द नहीं होता लेकिन तुमने कहा था बहुत दर्द होती है कहा तो था पर मैं मजाग कर रहा था I am sorry टीटी पो नहीं ऐसा नहीं है मैंने यहां तुपहर को तुम्हारी दर्द से चिलाने की आवाज सुनी थी ए यह बांप ऊच्छा वह वह तो मैं आसे कर रहा था हूँ नाड़क हाँ वह मैं काम नहीं करना चाहता था इसलिए भीमारी का नाटक के आप सुछट दो फिर इसका मतलब चेक अप करवाने में तरद नहीं होता हैater हाँ बिल्कुल नहीं होता है तो फिर ठीक है मैं चेक अप करवाने के लिए तयार हूँ डीजल क्या कहा तो में मिस्टर हाइब नाटक कर रहे थे मुझे तुम पर कारवाही करनी होगी लेकिन टी हो तुम्हें पहले जाकर टिटीपो का चेक अप करना चाहिए बिल्कुल हो गया पूरा चेक अप हो गया और दर्द भी नहीं हुआ ना बिल्कुल ठीक मुझे तो कुछ भी महसूस नहीं हुआ अब आगे से तुम रेगुलर चेक अप करवाते रहना ठीक है मिस्टर हाइब सब ठीक हो गया तुम ये बताओ डीजल तुमने बीमार होने का नाटक क्यों किया ये बहुत गलत बात है मैं पूरे दिन परिशान होता रहा मैं माफ ही चाहता हूं मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा फिर टीयो मिस्टर हब अगर डीजल मुझे यहां नहीं लेकर आया होता तो मैं मुसीबत में फच जाता डीजल ने ही मुझे चेक अप करवाने के लिए समझाया और अब मैं ठीक हूं ठीक हूं ठीक हूं पैसे बात तो डीजल ने आज अच्छा काम भी किया है डीजल मैं तुम्हें इस बार माफ कर रहा हूं समझ गये टैंक यूँ मैं बहुत खुश हो डीजल लेकिन सजा तुम्हें जरूर मिलनी चाहिए अब तुम्हें सफाई का काम करना होगा क्यों मैं सुबह तुम्हेरा काम देखने अपना चेक अप करवा लिया लेकिन डीजल अब वीमारी का नाटक नहीं करना टीटीपो और सेटर घूमने गए आज टीटीपो की छुट्टी है हाई दोस्तों टीटीपो क्या कर रहे हो मेरे साथ बाहर घूमने चलोगे मुझे काम परचाना है मुझे भी मुझे लगता है अज सेटर की छुट्टी है बहुत बढ़िया मैं सेटर को कहता हूँ मेरे साथ चलने के लिए मुझे नहीं लगता कि वो जाएगा हाँ सेटर को चूचू टाउन से बाहर जाना पसंद नहीं आप गूमने जाने के लिए भला कौन सी ट्रेंड मना करेगी बात में मिलता हूँ बाय बाय तुम देखना वो उसके साथ नहीं जाएगा ठीक है चलो अभीने सही से लगा देता हूँ हाई सेटर बाहर चलके खेलते हैं खेलते हैं आज तुम्हारी चुट्टी है तो हमें बाहर जाके खेला चाहिए मुझे चूचू टाउन में ही रहना पसं है चूचू टाउन में भी मज़े करने के लिए बहुत कुछ है सब लग गए ट्रेन के डपो को लगाने का मज़ा ही कुछ और है और जब सब रेल चली जाती है तब देर तक नहाने का मज़ा ही कुछ और है यह जगह सही लग रही है और दोपहर की जबकी का तो कहना ही क्या है चूचू टाउन का तो कोई मुकाबला ही नहीं बाहर तो बहुत भीड़ और शोर है इसलिए मैं तो यही रहूंगा तुम अकेले ही घूंकर आओ ठीटी पो सेटर इसे बाहर जाना पसंद क्यों नहीं है हां हां अगर मेरे साथ बाहर जाएगा तो उसे पक्का अठा लगेगा इन पीले डबो की जगा यहां है सेटर तुम ने डरा दिया मेरे साथ बाहर चलो सिर्फ एक बार सेटर प्लीज एक बार चलो माफ करना लेकिन मुझे यहां ज्यादा मजा आ रहा है तुम अकेले ही चले जाओ टीटी पो लाल टपो की जगा यहां पर है चलो भी सेटर क्या तुम सच में यहीं रहोगे सच में मुझ से ठीक से काम नहीं हो रहा है टीटी पो तुम्हारी वज़े से मेरा ध्यान भटक रहा है माफी चाहता हूँ अरे नहीं सब उल्टे उल्टे लग गए अब तो बाहर चलोगे ना मैं नहाख राता हूँ माजा आ गया क्या अब मैं नहालू पता नहीं कौन सी ट्रेन है जो इतना वक्त लगा रही है मैं जल्दी से बाहर निकलू मैं माफी चाहता हूँ आराम से नहाँ तुम नहाचुके सेटर तुम्हें पता है मुझे नहीं नहाना इससे अच्छा तो मैं बाहर जाओ और खूब खेलू क्या कहा तुमने तुम चलोगे सुनकर अच्छा लगा ना नहीं नहीं लगा दो पहर की जपकी लेने के लिए सेटर जंगल में चला गया मजा आ गया तुम यहां क्या कर रहे हो मुझे लगा मैं भी जपकी लेलू अच्छा तुम्हें अच्छी सी लोरी सुना दू नहीं कोई जरूरत नहीं है सोजा छोटे बच्चे सोजा तुम जीते तुम जीते मैं चलूंगा मैं चलूंगा ठीक है तुम चलूगे लेकिन सिर्फ थोड़ी देर के लिए अच्छा ठीक है देखना तुम्हें बहुत मजा आएगा ये मेरा दावा है टीटीपो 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 और सेटर घूमने के लिए बाहर गए अब बताओ तुम्हें बाहर अच्छा लग रहा है ना शायद हम पहुंच गए वो रहा बंदरगा चलो चले ठीक है कौन आया है यह यह वाज कहां से आरही है यह क्या है उपर देखो उपर तुम तो ईद का चांद हो गयों कैसे हो टीटीपो तुम्हें पता हैं में कितना डल गया था हेलो क्रेनी मुझे लगता है क्रेनी को देखकर सेटर उदास हो गया सेटर आते जाते रहा करो बाई अब हमें जाना है चलो चले बुट बाई टीटीपो ऐसे अजनभी मत बनो सेटर ठीक है अपना ख्याल रखना क्रेनी कैसे हो दोस्तो गुमने आए हो सेटर हाँ आ ही गया वाँ तुम्हारी बोगियां तो मैं नहीं लगाई थी पर विश्वास नहीं हो रहा तुम टीटीपो के साथ घूमने निकले हो मैं तुरी देर के लिए ही बाहर निकला हूँ जरूर टीटीपो हाथ मरोड कर तुम्हें लाया होगा नहीं ऐसा नहीं है वैसे भी सेटर आज बहुत मज़े करेगा तो जाओ और मज़े करो मैं काम प वापस मुढने के लिए इसका इस्तमाल करना होगा आगे बढ़ो और इस पर चट जाओ ठीक है इस तरह हां हां पिल्कु जी यह क्या टर्न टेबल में कोई खराबी हो गई है चक्करार है है और मुझे माफ कर दू सेटर को कुई ऐसी चके लेके जाना होगा जो उसे पसंद आए सेंग सेंग सच में पहुत तेज है कमाल की है अहां मुझे बहुत बढ़िया चके याद आई चो तुम्हें अच्छी लगेगी मेरे पीछे आओ टीटीपो ने तै किया कि वो सेटर को एक शान स्टेशन पर ले जाएगा जगा कैसी है अच्छी लगी ना मुझे पता था सेटर को यहां कर अच्छा लगीगा शुक्र है जीनी स्टेशन पर पहुच गए ध्यान से उतरना वाँ इन डब्बो को मैंने लगाया था हम पहुच गए बच्चो सब ध्यान से उतरना तुम सेटर को बाहर ले ही आए क्या तुम अपने रूट पर हो जीनी हाँ आज मैंने छोटे बच्चों को सेर करवाई यह तो बहुत अच्छी बात है और देखो कितनी अच्छी ट्रेंट वाव यह तो सच्छ में बहुत अच्छी है क्या में इसके अंदर जा सकती हूँ मै मैं मैं मुझे नहीं पता अगर बच्चे उपर आ जाए तो तुम्हें अतरास तो नहीं मुझ पर तुम काम कर रहे हो है ना नहीं काम तो नहीं कर रहा है सेटर को यह अच्छा नहीं लगेगा वाव यह कितनी अच्छी है देसे सुरो बच्चो कोई बढ़न बता बाना सेटर क्या तुम ठीक हो ठीक हो मुझे बुरा लग रहा है मुझे से यहां नहीं लेकर आना चाहिए था सुनो ठीटी पो अब हम शहर वापस जा रहे हैं ना हाँ वापस जा रहे हैं मैं सेटर को दिखाना चाहता था कि बाहर कितना मज़ा आता है लेकिन साब गड़़ हो गई अरे बारिश होने लगी चल्दी वापस चलो ठीटी पो बरसाथ भी आज ही होनी थी सुनो सेटर वाप टीटी पो आकाश की तरह देखो एक इंद्रधनुश वाप सत्रंगी इंद्रधनुश कितना सुन्दर है ओ हाँ सेटर माफी चाता हूँ तुम्हारा आज का दिन खराब हो गया क्या बंदरगा में इतना शोर था फिर वो छोटे बचे तुम पर कूदने लगे और फिर बारिश हो गई गलत क्या रहे हो मेरा दिन बहुत अच्छा था क्रेनी से इतने दिनों बाद मिलकर बहुत अच्छा लगा और अपने दोस्तों को काम करते हुए देखकर खासतोर पर उन डब्बों के साथ जिने मैंने जोड़ा था मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा ठीटी पो उन प्यारे बच्चों के साथ खेल कर भी मुझे बहुत मज़ा आया और अब मैं इस सुन्दर इंदर धनुश को देख रहा हूं ये सब तुम्हारी मुझे से हुआ शुक्रिया टीटीपो मुझे शुक्रिया मत कहो कोई बात नहीं मैंने ठीक कहा था है ना बाहर जाकर खेलने में बहुत मज़ा आता है हां अब हम अक्सर जाय करेंगे बहुत बढ़िया अगली बार हम सब के साथ घूबने जाएंगे तिकर सेटर और टीटी एक बहुत ही अच्छा दिन और ये आ रहा है टीटीपो हेलो मिस्टर हब ओ टीटीपो गुड मॉर्निंग आज तुम बंदर गाह जा रहे हो ना हां मिस्टर हब काम के लिए तयार हूँ ओ आगे तुम इससे मिलो ये है टीटीपो और ये है मैनी इस शहर की नई माल गाड़ मिलकर अच्छा लगा मुझे भी तुम दोनों ही बंदर गाह जा रहे हो इसलिए तुम साथ साथ जा सकते हो तुम आगे आगे चलो चीक है टीटीपो और मैनी बंदर गाह के लिए चल पड़े काम खत्म करने के बार मैं तुम्हें अपने दोस्तों से मिलवाँगा मज़ा आ लेकिन ख़दान में हमेशा साफधान रहना होता है क्यों पता है एक बार एक सुरंग तूटकर मुझ पर गिर गई थी तो फिर तुमने क्या किया मैं मैं चटानो को तोड़ता हुआ बाहर निकलाया तुम चटानों के बीच से निकलाये तुम कितने मजबूत और बहादर हो और ये कोई बड़ी बात नहीं है मुझे लगता हम पहुचने वाले हैं चल्दी पहुच गए सुनो मैनी बात में मुझे ऐसे और किस्ते सुनाओगे जरूर सुनाओंगा बाई ठीठी पो अच्छो से काम करनो बात में मिलते हैं यही व अगली मालगाड़ी यहां हूँ मैं मैं आ गया ओ तुम जरूर नहीं मालगाड़ी हो हाँ मेरा नाम मैनी है दमदार मैनी चलो शुरू करते हैं फिर जरूर आप सबका स्वागत है कैसी है टी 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 पो हलो हाई यह तो मैनी है तो पीछे के हिस्से में भी सामान लग दू जरूर मैं आगे निकल जाता हूं लेकिन क्यों अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ जाओं तो तुम्हें लोड करने में असानी होगी तुमने काफी कमाल का सोचा ताकि तुम्हें परिशानी ना हो वाँ मैंनी कितना अच्छा है काम खत्म करने के बाद टिटीपो चूचू शहर में वापस आ गया हाई दोस्तों हाई टिटीपो तुम्हारा काम खत्म हो गया हाँ आज जो नई रेल आई है तुम उसे जानते हो ऐसे नई रेल आई है अरे हाँ तुम अब तक नहीं मिले ँस मालगाडी का नाम है मैंनी नई मालगाड़ी आई है हाँ नारंगी रंग में पेक्राद काका दघारिया है उसकी आवाज भारी है और काम जबर्दस्ट करता है एक नई है कि आ है तुम सोच रहे हो मैनी तुम से ज्यादा ताकतवर है है कि बात नहीं टीक है जीनियो शिंख सिंख तुम भी तेजार हो जाओ ठीक है बात में मिलते है चीटीपा ठीक है वाह बहुत सुन्दर सतरंगे रंग पर पिली काली धारिया चीटीपो ने तुम्हारे बारे में बताया था तुम नहीं ट्रेन हो है ना मैं आज ही यहां आया हूँ मुझे तो इसकी आवाज भारी नहीं लगी तो तुम अभी क्या कर रहे थे मैं फूलों को देख रहा था कितने सुन्दर फूल है ना सच में मुझे भी फूल पसंद है मुझे कैसी जगे पता है जहां बहुत सारे फूल है किसी दिन चलोगे जरू डीजल बंदरगाह में पहुंच गया है ठीक है लोडिंग शुरू कर दो एक और नया बच्चा तुम जरूर चूचू शहर में आई नई माल गाड़ी हो स्वागत है बच्चे तुमसे मिलकर अच्छा लगा ओ ये जरूर महीं होगा जिसके बारे में टेटी पो ने बताया देखते हैं कितनी ताकत है इसमें अब सामान रखना शुरू करता हूं एक मिनट रुख जाओ मुझे नहीं लगता कि मैं ठीक जगे खड़ा हुआ हूं मुझे तो ठीक जगा ही लग रहे हो नियम तो नियम होते हैं निशान पर ही रुखना चाहिए यहां अब शुरू कर दीजिए नियमों को काफी मानने वाले हो चलो अब मैं रखता हूं एक मिनट रुखिये प्लीज सर कंटेनर्स आराम से रखिया आप क्यों मेरी बोगी पर घरों जा सकती है ठीक है तो मैं आराम से रख देता हूं आपका शुक्रिया अजीब बात हैं मैंने सूचा था ये दाकतवर होगा शायं टीटीपो को इसके बारे में पता नहीं होगा क्योंकि कोई भी मालगाड़ी मुझसे मजबूत नहीं हो सकती ठीटीपो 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 हाई टीजल मैंने मैनी को देखा अच्छा वो बहुत मजबूत है ना बिल्कुल नहीं वो तो इस बात से एकदम उल्टा है क्या ये क्या कह रहे हो हाँ मैंने अपनी आखों से देखा उसे वो तो सामान को लोड करवाने में भी काफी घबर रहा था लेकिन मैनी तो ऐसा बिल्कुल नहीं है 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 सामान लखना शुरू कर दूं क्या मैं है अब क्या हुआ बच्चे प्लीज बहुत ध्याद से सर मुझे बहुत डर लग रहा है नहीं मैनी ऐसा नहीं हो सकता ओ लेकिन वो है हाई दोस्तों हेलो किस बारे में बात कर रहे थे मैंने आज मैनी को देखा मैं बस टीटीपो को वही बता रहा था हाँ मैने भी उसे देखा मैनी और मैं फूल देखने चाहेंगे उसे भी फूल उतने ही पसंद है जितने की बहुत सारी बाती मिलती जुलती है ओ पूलो की खुश्बूखा जवाब नहीं मुझे लगता है तुम लोग उसे कल्दी हो रही है हम से नहीं तुम से हो रही है सही कहा जैसा तुमने बताया वो उससे बिलकुल ही अलग है कितनी अजीब बात है उसी समय सिंग सिंग ने भी नई ट्रेन को देखा हां यह ज़रूर मैंनी होगा आपका स्केशन आगया यह काम खत्म हां है हलो है हलो है हलो है यह इतनी चल्दी स्टेशन तक कैसे पहुँच गया क्या कोई मालगारी मेरी जितनी तेज हो सकती है हो गया काम पूरा हो गया काम पूरा करने के बाद मैनी वापस चूचू शहर आ गया टीटी पा ओ मैनी आ गया आप सबसे मिलकर अच्छा लगा मैनी क्या तुम्हें सच में पूल पसंद है तुम्हें बहुत अच्छे लगते हैं जब क्रेनी सामान रख रही थी तुम्हें डर लग रहा था मैंने बताया ना वो डर रहा था माफ करना लेकिन मैं जानना चाहती हूं मालगारी इतनी तेज कैसे तोर सकती है तेज अब समझ में आया तुम भी जल्दी समझ जाओगे हेलो कैसे हो भाई मैं चाहूं एक जैसे दो मालगारी यहां तो दो मालगारी है हम जुडवा भाई है मेरा नाम बर्नी है हाँ देखने में एक जैसे लेकिन है बहुत अलग बिल्कुल सही तो जो फूलों को देख रहा था वो वो मैं था और मैंने जिसे देखा क्या वो भी तुम थे हां यह पताओ जब मैंने तुम्हें पुल पर देखा था उसके बाद तुम स्टेशन इतनी जल्दी कैसे जिसे तुमने स्टेशन पर देखा वो मैं हूँ और पुल के उपर से मैं निकला था तुमने पहले मुझे देखा फिर मैंनी को हाँ अब समझा गया सब तुम दोनों तो सच में एक जैसे लगती हो हाँ मैं बहचान ही नहीं पाऊंगी वैसे हम बिल्कुल एक जैसे नहीं है जरा ध्यान से देखो हम थोड़े अलग है हमारी धारिया भी अलग है देखो अब ध्यान दिया मैंने तुमसे तुम्हें मिला ही नहीं मेरा नाम है टीटी वो मैं हूँ जीनी मेरा नाम सिंग सिंग है तुमसे मिलकर खुशी हुई और मैं यहां के सबसे दमदार मालगाड़ बीजल तुम सब से मिलकर बहुत अच्छा लगा मुझे भी हम चुचु का में तुम्हारा स्वात करने हैं चुचु शहर में दो नए दोस्ताइब उम्मीद है सब मिलकर रहेंगे